अगर ये एक चीज़ आपने डाल दी ना तो आपके पौधे में इतनी ज़्यादा फ्लावरिंग और फ्रूटिंग होगी कि आप यकीन नहीं करेंगे। आप सब्जियाँ तोड़ते तोड़ते थक जाएंगे, लेकिन आपके पौधे सब्जियाँ देते देते नहीं थकेंगे। ऐसा आपने बहुत सारी वीडियोज़ में देखा होगा और सुना होगा, लेकिन ऐसा मैजिक कहीं नहीं होता है। क्या होता है वो मैं आपको बताती हूँ। ये तुरई की बेल मैंने 12 सितंबर को इसके बीज लगाए थे और अब तक मैं इसकी तीन harvesting ले चुकी हूँ। बात कहाँ से शुरू होती है? बात यहीं से शुरू होती है कि मैंने एक महीने के अंदर इतनी अच्छी harvesting कैसे ले ली। मैंने कोई केमिकल डाला है इसमें या कोई मैजिक किया है, कोई जादू, जादुई खाद डाला है जिससे मुझे इतने बेहतरीन रिजल्ट मिले हैं। तो वही सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं बता दूँ कि ये जो gardening मैंने कर रखी है ये थर्ड फ्लोर पे है और इतना सारा तामझाम फैला रखा है कि आप देख पा रहे हैं कि कितना ज़्यादा है और टाइम बिल्कुल भी नहीं होता है, बड़ी मुश्किल से मैं मैनेज करती हूँ। तो आप एक एक बात बताइए, सिंपल सी कॉमन सेंस की बात है, अगर मुझे केमिकल ही खाना होगा तो इतना तामझाम क्यों करूँगी मैं? क्या व्यूज़ के लिए करूँगी? व्यूज़ तो दूसरे तरीके से भी आ जाएंगे, फिर इसके लिए इतनी मेहनत क्यों करनी, केमिकल क्यों डालना, जहर क्यों खाना? सीधी सी बात ये है कि ऑर्गेनिक मैं उगा रही हूँ और ऑर्गेनिक ही मैं खा रही हूँ। बहुत सिंपल सी लाइफ है मेरी और जो मैं कर रही हूँ वही आपको दिखा रही हूँ। आप ट्रस्ट करते हैं या नहीं करते हैं ये आपकी प्रॉब्लम है, लेकिन हाँ मैं ऑर्गेनिक उगा रही हूँ और ऑर्गेनिक ही खा रही हूँ। हाँ मेरे फॉलोवर हैं तो मेरा मतलब अगर आपके माइंड में डाउट्स आए हैं तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मैं आपको बता दूं कि ये इतने बेहतरीन रिजल्ट मुझे क्यों मिलते हैं। वैसे मैं वीडियोस डालती रहती हूँ और मैं सारी चीज़ें बताती हूँ, अगर आप उन चीज़ों को देखोगे ना तो आपको समझ में भी आ जाएगा कि मैं कितना कुछ करती हूँ ये सब पाने के लिए, इसे रिजल्ट पाने के लिए, ऐसी harvesting पाने के लिए। तो सबसे पहले ना आपको मैं बता दूँ कि gardening है ना कोई भी मैजिक या ट्रिक नहीं है। gardening एक पूरा साइंस है, किसी एक चीज़ से ऐसे रिजल्ट हमें मिल ही नहीं सकते हैं। एक पूरा ना कॉम्बिनेशन होता है, पूरी बहुत ही लंबी सी ना प्रोसेस होती है, उसके बाद में जाके हमें ऐसे रिजल्ट मिलते हैं। तो बहुत सारी मेहनत हमें करनी होती है और बहुत सारा पेशेंस भी हमें रखना होता है। खूब गलतियाँ की हैं मैंने, खूब मतलब मैं भी फेल हुई हूँ, तब जाके मैंने सीखा है अपनी गलतियों से और ऐसे रिजल्ट मुझे मिलने लगे हैं। सारी चीज़ें बताऊंगी आज कि मैं क्या-क्या करती हूँ और क्या डिफरेंस है जो कि मुझे इस ग्रो बैग में इतनी अच्छी सब्जियां मिलती हैं और दूसरे में नहीं मिलती हैं। डिफरेंस में मैं आपको दिखाऊंगी कि क्या-क्या चीज़ें मैटर करती हैं। तो आप पूरा वीडियो देखिएगा और मतलब लास्ट तक देखिएगा, आपको बहुत सारी मतलब टिप्स मिलेंगी ऐसी जिससे आपके भी मतलब बेहतर रिजल्ट मिलेंगे आपको और अच्छी सब्जियां आपको यहाँ पे लगेंगी। पूरे मतलब आप देखना ये। तो ये ग्रो बैग है ना जिसमें मैंने ये तुरई की बेलें लगा रखी हैं, ये सबसे बड़े वाला ग्रो बैग है मेरे गार्डन का। इसकी लंबाई, चौड़ाई, गहराई सारी बहुत ही अच्छी है। दस फीट लंबा है और गहराई तो इसकी खूब ज़्यादा है, मुझे भी एक्चुअली पता नहीं है कि एग्जैक्टली कितना गहरा है, मतलब खूब गहरा है ये और चौड़ाई भी अच्छी है इसकी और साइज़ तो है ही इसकी। और फिर ये दूसरी बात फुल सनलाइट में है। मेरे टेरेस पे ज़्यादातर सब्जियां हैं उनमें फुल सनलाइट आती है, तो जिस भी पौधे में ना फल लगता है ना या सब्जी लगती है जिसके सब्जी आ रही है तो उसको ना फुल सनलाइट चाहिए होती है सात से आठ घंटे की।
ग्रो बैग की साइज़ हो गई है, सनलाइट हो गई है और जो मिट्टी है वो बहुत शानदार है। मिट्टी सबसे पहले नंबर पे आती है, फर्स्ट स्टेप होता है मिट्टी का। मिट्टी पे मैं बहुत काम करती हूँ। अगर मैंने दो तीन बार मिट्टी बोला है तो आप समझ लीजिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बार सब्ज़ी लग जाती है, पौधा मेच्योर हो जाता है, मैंने उसे हटा दिया तो मैं उसके लिए दस से पंद्रह दिन का वेट ज़रूर करती हूँ, उसको रिचार्ज करती हूँ मिट्टी को, स्टरलाइज करती हूँ, पहले धूप दिखाती हूँ, फिर उसमें बाकी माइक्रोन्यूट्रिएंट वगैरह है, जो खाद है, वो सब कुछ ऐड करती हूँ। सूखा खाद मैं एक बार ही डालती हूँ जब मैं मिट्टी तैयार करती हूँ, इसका सोइल मिक्सचर जब मैं बनाती हूँ तब। और दूसरी बात यह है कि इस ग्रो बैग में ना बहुत सारा गार्डन वेस्ट और किचन वेस्ट होता है। जितना भी गार्डन वेस्ट और किचन वेस्ट होता है ना, मैं इसमें दबा देती हूँ, क्योंकि इसमें बहुत सारे केचुए हैं जो कि बहुत ही जल्दी उसको डिकम्पोज कर देते हैं और इसकी मिट्टी बहुत शानदार बनी हुई है। और किसी दूसरे ग्रो बैग में केचुए नहीं हैं जो इसके ग्रो इसी ग्रो बैग में केचुए हैं। मैंने ट्राई भी किया है दूसरे ग्रो बैग में, लेकिन पता नहीं इसमें ही है और बाकी में नहीं है। तो इसमें इसलिए भी मुझे बेहतरीन रिजल्ट मिलते हैं क्यों क्योंकि वो जो किचन वेस्ट और गार्डन वेस्ट से जो कंपोस्ट बनता है ना धीरे धीरे स्लो प्रोसेस में होता है और वो पौधे को ताकत मिलती रहती है। फिर मैं इसके ना जो खाद देती हूँ ना, जो पौधा जब एक महीने का हो जाता है तो जब मैं उसको डाइट देती हूँ, फर्स्ट जब मैं इसकी फीड करवाती हूँ तो क्या करती हूँ, लिक्विड फर्टिलाइज़र मैं इसमें देती हूँ। या तो वो सरसों की खली का होता है, या फिर जो अपना उपला या कंडा होता है ना उसका होता है, पानी होता है, या फिर जो अपना गोट डंक होता है ना, बकरी की मींगनी, उसका होता है। लिक्विड फर्टिलाइज़र पौधे को बहुत जल्दी मिलता है और उसकी ग्रोथ अच्छी होती है, तो वो मैं इसको देती हूँ। साथ में इसमें माइक्रोन्यूट्रिएंट के लिए मैं वीकली एक बार सीवीड का स्प्रे करती हूँ। मैं सीवीड का आपको कई बार बताया होगा कि मैं सीवीड हमेशा रखती हूँ, सीवीड है उसका स्प्रे मैं वीक में एक बार करती ही करती हूँ। और पौधा को कोई रोग ना लगे इसके लिए हमेशा उस पर नज़र बना के रखती हूँ, घूमते फिरते ऑब्जर्वेशन में रखती हूँ अपने पौधों को। कोई भी पत्ती मुझे ऐसे इन्फेक्टेड दिखती है ना, उसे मैं तोड़कर हैंड टू हैंड हटा देती हूँ। और ऐसे ही वीक में एक बार या दस दिन में एक बार मैं नीम ऑयल का स्प्रे करती हूँ या किसी दूसरे इंसेक्टिसाइड का स्प्रे कर देती हूँ जो कि मैं ऑर्गेनिक ही होता है। उसका स्प्रे हो गया है, सीवीड का स्प्रे हो गया है और लिक्विड फर्टिलाइज़र, लिक्विड फर्टिलाइज़र जैसे पंद्रह से बीस दिन के अंदर अंदर मैं एक बार इसको दे देती हूँ। गर्मियों में थोड़ा ज़्यादा टाइम ले लेती हूँ, लेकिन सर्दियों में पंद्रह से बीस दिन में एक बार दे देती हूँ, जिससे कि पौधे की कोई भी उसमें कमी नहीं आती है और ग्रोथ है उसकी मेंटेन रहती है और अच्छी उसमें फ्लावरिंग और फ्रूटिंग होती रहती है। पानी के ऊपर बहुत ध्यान देना ज़रूरी है। पानी या तो आप मॉर्निंग में दें या फिर आप इवनिंग में दें। दोपहर के समय अगर आप पानी देंगे तो पौधा ख़राब होगा। और दूसरी बात ध्यान ये भी रखना होता है कि जब भी कोई पौधा फ्लावरिंग पे है तो उसमें पानी कम देना होता है, ज़्यादा नहीं देना होता, नहीं तो फ्लावर सारे ड्रॉप हो जाएंगे। शावरिंग भी करती हूँ मैं जब पौधा ऐसा लगता है ना कि डस्ट जमी हुई है, जैसे आजकल बहुत ज़्यादा पोल्यूशन हो रहा है दीपावली के आसपास, तो शावरिंग कर देती हूँ मैं मॉर्निंग के टाइम, जिससे उस पर जो भी डस्ट वगैरह है वो वॉश हो जाती है और पौधे पे कोई इंसेक्ट वगैरह नहीं लगता है। तो बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनका हम ध्यान रखते हैं। अब देखिए दूसरा ग्रो बैग है, एक छोटा ग्रो बैग, और मतलब छोटा तो क्या है, इससे छोटा है, छः फीट लंबा है वो। तो उसमें मैंने तो लौकी की बेल लगाई थी सेम टाइम पे, एक साथ ही मैंने बीज डाले थे। उसमें अभी मेल फ्लावर आने स्टार्ट हुए हैं, उसमें अभी कोई भी मुझे harvesting नहीं मिली है।
और कायदे से क्या होता है कि लौकी में फ्लावरिंग पहले होती है, लौकी की harvesting पहले मिलती है। लेकिन देखिए ग्रो बैग का डिफरेंस है, मिट्टी का डिफरेंस है और उसमें मुझे अभी तक harvesting नहीं मिली है। मिल जाएगी पर टाइम लगेगा, अभी पंद्रह दिन तो लगेंगे ही लगेंगे उसमें। तो ये डिफरेंस आप देख सकते हैं कि अगर मैं केमिकल डालती तो उस बेल में भी तो डालती मैं, लौकी की बेल में भी तो डालती, अगर कोई केमिकल फर्टिलाइज़र डालती तो इस तुरे में ही क्यों डाला, उसकी भी मैं जल्दी से harvesting ले सकती थी। जैसे ये बेल है लौकी की, इसमें क्यों नहीं ली मैंने। देखिए ये डिफरेंस मैंने आपको दिखा दिया, आपको समझ में आ गया होगा कि मिट्टी और ग्रो बैग की साइज़ भी ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। धूप वगैरह तो सेम मिल रही है, खाद वगैरह मैं सेम दे रही हूँ, इनमें डिफरेंस है सिर्फ ग्रो बैग की साइज़ का और उसकी मिट्टी का, जो कि आपके सामने है। सेम डे मैंने बीज डाले थे और ये रिजल्ट आपके सामने है। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, किसी एक चीज़ से रिजल्ट नहीं मिलते हैं और हमें मेहनत तो करते ही रहना पड़ता है, लेकिन चीज़ों को समझ कर मेहनत करेंगे तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट हमें मिलेंगे। अगर हम ऐसे ही मेहनत करते रहे ना तो वो रिजल्ट अच्छे नहीं मिलेंगे, उनको पहले समझना होगा। जैसे ये एक पूरा साइंस है, इसे अगर समझ कर आप काम करोगे ना तो आपको भी रिजल्ट बहुत ही अच्छे और बेहतरीन मिलेंगे। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर।